ओम श्री परमात्मा नमः। मैं प्रोफेसर हरिहृदय Awasthi अपने परम पूज्य गुरुजी पंडित भगवत शरण शुक्ल, वेद मूर्ति तपोनिष्ठ, वेदों, उपनिषद, पुराण और गीता और धर्मशास्त्र के मर्मज्ञ के साथ में आप सभी का Awasthi's Ayurveda Anatomy Yoga and Spirituality channel पर हार्दिक स्वागत करता हूं। हम लोग गीता के ग्यारहवें अध्याय में हैं और नवे श्लोक और उससे आगे के श्लोकों पर चर्चा आज होनी है, जिसमें भगवान ने इस प्रकार अपने विश्व रूप या विराट रूप दर्शन की बारे में परिचयात्मक बातें अर्जुन से कहीं और फिर उस अपना विश्व रूप या विराट रूप दर्शन कराया। तो उसके बारे में आगे की जो चर्चा है उसके लिए हम लोग पूज्य गुरु जी की ओर चलते हैं, वो उसका विशद विश्लेषण करेंगे। तब चलते हैं गुरु जी की ओर।
नमोऽस्त्वनन्ताय सहस्रमूर्तये सहस्रपादाक्षिशरोरुवाहवे सहस्रनाम्ने पुरुषाय शाश्वते सहस्रकोटियुगधारिणे नमः। कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। इस चैनल से संबद्ध सभी विद्वद्गण, सभी जिज्ञासु छात्रवृंद, सहृदय सज्जनगण एवं इस चैनल के संस्थापक तथा प्रबंधक आचार्य हरिहृदय Awasthi जी, हम लोग ग्यारहवें अध्याय पर चर्चा कर रहे हैं। इसके पूर्व अर्जुन ने जब भगवान से प्रार्थना की और भगवान कृपा करके अपने विराट स्वरूप की चर्चा करने के बाद अर्जुन को दिव्य दृष्टि प्रदान करते हैं और दिव्य दृष्टि प्रदान करने के पश्चात अपने उस विराट स्वरूप का दर्शन अर्जुन को भगवान कराते हैं। उसी के विषय में विशेष रूप से चर्चा है। संजय उवाच ए मुक्त्वा ततो राजन महायोगेश्वरो हरिः दर्शयामास पार्थाय परमं रूपमैश्वरम। जैसा आप सब जानते हैं कि संपूर्ण इस गीता के मुख्य संवादकर्ता के रूप में दो ही व्यक्ति हैं और वे हैं संजय, जो वक्ता के रूप में हैं, और श्रोता के रूप में और प्रश्नकर्ता के रूप में धृतराष्ट्र है।
तो मुख्य कथानक में जो अवान्तर कथानक है उसमें प्रश्नकर्ता और श्रोता अर्जुन है और वक्ता भगवान श्री कृष्ण है। तो जहां पर अवान्तर श्रोता और वक्ता चुप होता है तो वहां मुख्य और श्रोता और वक्ता उपस्थित होते हैं। तो यहां उस जोड़ने की कड़ी में प्रसंग को जोड़ने के लिए संजय का कथन यहां प्राप्त हो रहा है। तो जब भगवान श्री कृष्ण ये कहते हैं दिव्यम ददामि ते चक्षु पश्य मे योगमैश्वरम, मैं आपको दिव्य चक्षु प्रदान करता हूं, क्योंकि ये जो आपके सामान्य चक्षु हैं उनसे आप नहीं देख सकते हो। न तो माम शक्य से द्रष्टुम अनेनैव स्वचक्षुषा। तो इस कारण से वो जब दिव्य दृष्टि प्रदान करते हैं, दिव्य दृष्टि के विषय में भी लोगों की आशंकाएं हो सकती हैं। तो दिव्य दृष्टि का स्वरूप क्या है, किस तरह की वो दिव्य दृष्टि थी जिसके द्वारा अर्जुन उस विराट स्वरूप का दर्शन कर सकता था। तो वो जो योग शक्ति या दिव्य दृष्टि, वो योग की दिव्य दृष्टि है, इसलिए उसको सामान्य दृष्टि से उसको हम नहीं देख सकते हैं, क्योंकि भगवान कहते हैं दिव्यम ददामि ते चक्षु पश्य मे योगमैश्वरम, ऐश्वरम योगम पश्य। क्योंकि किसी एक शक्ति विशेष के प्रदान करने से ऐश्वर्य योग का दर्शन उसमें संभव नहीं है। तो ऐश्वर्य योग का दर्शन करने के लिए वो उसी प्रकार की, उसी पावर की योग दृष्टि की आवश्यकता हो सकती है जो बृहद स्वरूप को भी अपने चक्षु का विषय बना सके। और इस प्रकार की स्थिति तभी बन सकती है जब वह दिव्य दृष्टि बने, इसलिए भगवान ने उस दृष्टि को दिया। और कहा उन्होंने कि योगेश्वर, इसलिए भगवान को यहाँ शब्द जो दिया गया है, देखिए शब्दों में संबोधन का और विशेषण का बहुत बड़ा उसका जो है महत्व होता है। ए मुक्त्वा ततो राजन महायोगेश्वरो हरि ही, यहाँ पर हरि का विशेषण महायोगेश्वर दिया गया।
महायोगेश्वर विशेषण क्यों है? क्योंकि उस विराट स्वरूप का जो दर्शन है वो सामान्य योग से संभव नहीं है, वो महायोग से ही संभव है। तो ये महायोग क्या है जिससे वो संभव हो सकता है? क्योंकि यहाँ पर महायोग शब्द का प्रयोग भगवान ने किया, जो है किया गया भगवान के लिए। महायोगेश्वरो हरि ही कहा गया। तो महायोगेश्वर का यह है कि सामान्य योग की साधना तो सामान्य जीव कर सकते हैं, किंतु महायोग की साधना वो परमात्मा ही कर सकता है, जिसकी वो योग माया शक्ति जिसके पास है। तो योग माया की जो शक्ति है, जिसको साक्षात परम शक्ति जिसको हम कहते हैं, जिसको दुर्गा भी कह देते हैं, जिसको योग माया कहते हैं, महालक्ष्मी कहते हैं, महासरस्वती कहते हैं, तो वो योग माया भगवान की है। और वही योग योग माया जो है उनकी वो महायोग योग योग है। वही महायोग के द्वारा अपने योग माया से, महायोग माया से, महामाया के योग से और उस योग जो योग की साधना करने वाले अर्थात संपूर्ण जितने भी जिन भिन्न ऐश्वर्यों की, जिन शक्तियों की हम परिकल्पना नहीं कर सकते हैं, उस अपरिमित शक्ति का जो स्वामी है वो महायोगेश्वर है। और उसकी दिव्य दृष्टि है, जिस दिव्य दृष्टि से वो अनेक ब्रह्मांडों का संचालन करता है। एक ब्रह्मांड नहीं, जैसे हमने बतलाया था कि एक ब्रह्मांड में तीन लोक चौदह भुवन की स्थिति मानी जाती है, और इसके लिए ब्रह्मांड इसका नाम है क्योंकि संपूर्ण ब्रह्मांड का जो स्वरूप है वो अंडे के समान का है, इसलिए उसको ब्रह्मांड कहा जाता है। और उस ब्रह्मांड की जिसका वर्णन श्रीमद् भागवत के पंचम स्कंध में प्राप्त होता है, जहां पर खगोल विज्ञान का और भूगोल विज्ञान की पूरी चर्चा आई हुई है, जिसका उल्लेख अन्यत्र प्राप्त नहीं होता है। जो संप्रति विज्ञान है वो भी जिसके सामने बौना नजर आता है, तो भौतिक विज्ञान भी उसको ज्ञान नहीं कर पाता। उसमें बताया गया है इस संपूर्ण ब्रह्मांड के चारों ओर सात परत हैं। उन सात परतों का माने जिसको लेयर जिसको हम लोग कहते हैं, सात लेयर है इसके ऊपर, और बीच में ये ब्रह्मांड है।
जिसका दर्शन वो परमात्मा के अतिरिक्त तो कोई दूसरा व्यक्ति कर ही नहीं सकता उसका, क्योंकि जितने भी व्यक्ति हैं, जितने भी जीव हैं, वो सब ब्रह्मांड के अंदर है। और ब्रह्मांड से बहिर्भूत कौन है? एक परमात्मा है, जो सभी ब्रह्मांडों का नियंत्रक है, जिसके विषय में कहा जाता है को जो है संपूर्ण ब्रह्मांड जिसके लिए रोम में एक छोटा सा कण किसी के चिपक जाए और उसको कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि वो छोटा सा तो कण है। उसी प्रकार करोड़ों अरबों ब्रह्मांड जिसके द्वारा संचालित होते हैं, वो परमात्मा का स्वरूप है और उतने ब्रह्मांडों की सबके विषय में सबका नियंत्रण वो करता है, सबका संरचना करता है। तत्त स्वरूप उसके होते हैं। प्रत्येक ब्रह्मांड का प्रत्येक ब्रह्मा होता है, प्रत्येक विष्णु होता है, प्रत्येक रुद्र होता है, सबका अलग अलग पूरा सिस्टम है और सब उनके ऊपर वो परम विष्णु बैठा हुआ जो सबका नियंत्रण के रूप में है। तो वो भी कभी अवतार लेता है। इसलिए जितने भी अवतार भगवान के माने जाते हैं, चाहे दशावतार हो चाहे चौबीस अवतार हो, तो भगवान श्री राम का जो अवतार है, भगवान श्री कृष्ण का जो अवतार है, ये पूर्ण अवतार माना जाता है, अंशावतार नहीं माना जाता है। बाकी अवतार तो अंशावतार के रूप में है, किंतु ये दोनों पूर्ण अवतार माने जाते हैं। ये तो कृष्णस्तु भगवान स्वयं कहा गया है, वहीं पर श्री राम को भी साक्षात उस परमात्मा का स्वरूप ही उसको माना गया है। तो इसलिए यहाँ पर इन्होंने, और इसलिए विराट स्वरूप का दर्शन भी केवल दो ही जो है समय में भगवान ने कराया है। तो राम अवतार में भगवान ने अपनी मां को विराट स्वरूप का दर्शन कराया और कृष्णावतार में भी दो लोगों को कराया, एक अपने मां को यशोदा को और दूसरा जो है वो अर्जुन को। और इन दोनों को दिव्य दृष्टि प्रदान किया, क्योंकि बिना दिव्य दृष्टि के नहीं प्राप्त हो सकता। यद्यपि मां को विश्वरूप दर्शन में दिव्य दृष्टि प्रदान करने का कहीं उल्लेख प्राप्त नहीं होता है, किंतु दर्शन भगवान ने कराया, बिना दिव्य दृष्टि के उस विराट स्वरूप का दर्शन संभव नहीं है। इसलिए भगवान ने बिना कथ्य कहे हुए ही विराट स्वरूप के दर्शन हेतु वो दिव्य चक्षु प्रदान करके और उनको फिर उसका दर्शन कराया। इसी तरह से जो है अर्जुन को भगवान ने यहाँ पर कहा कि आपको दिव्य दृष्टि दे रहे हैं, और वो दिव्य दृष्टि जो है वो महायोगेश्वर की दिव्य दृष्टि है, जो संपूर्ण विश्व को, वो एक संपूर्ण ब्रह्मांड को एक रजकण के समान धारण करने वाला है वो परमात्मा। और फिर हरि शब्द का कथन यहाँ पर कृष्ण का कथन नहीं है, यदुपति का कथन नहीं है, हरि का कथन है। हरि का मतलब क्या होता है? हरति भक्ता नाम पापानि इति हरि।
जो भक्तों के पापों का हरण करने वाला है, उसको हरि कहते हैं। वो हरि जो है परमम ऐश्वरम रूपम पार्थाय दर्शयामास। जो परमम शब्द का विशेषण है, परम शब्द का विशेषण, परमम रूपम के साथ परम शब्द है और ऐश्वरम शब्द है। ये बहुत ही विशेषण कैसे हैं, इनका एक बड़ा स्वरूप है। यहाँ पर दो विशेषण है रूप के, परमम ऐश्वरम। परमम और ऐश्वरम दो विशेषण है। तात्पर्य क्या है? जो शुद्ध है, श्रेष्ठ है, अलौकिक है, वो ऐसे को हम परम शब्द से कहते हैं। और जिसका गुण है, प्रभाव और तेज दिखाई तो दे रहे हों, किंतु उनके उस स्वरूप का, उस ऐश्वर्य के मूल स्वरूप को जानने में जहां हम असमर्थ दिखाई पड़ते हैं, हमारी बुद्धि जहां पर बौनी दिखाई पड़ती है, ऐसा जो है उसको हम ऐश्वर्य शब्द से कहते हैं। तो भगवान ने जो अपना विराट स्वरूप अर्जुन को दिखलाया वो अलौकिक था, दिव्य था, सर्वश्रेष्ठ था, तेजोमय था और साधारण जगत की भांति जो पांच भौतिक स्वरूप है उससे कहीं वो दूर था, इसलिए उसको हम अद्भुत कहते हैं। वो परम ऐश्वर्य स्वरूप है। ऐसे ऐश्वर्य स्वरूप को, ईश्वर ऐश्वर्य परम रूप को भगवान ने अपने पार्थ, इसलिए यहाँ पर पार्थाय शब्द का देखिए, जहां जहां पर यहाँ पर विशेषण अर्जुनाय नहीं कहा, पार्था दर्शयामास पार्थाय परम रूप ऐश्वरम, यहाँ पर पार्था शब्द का विशेष हुआ, क्योंकि विशुद्ध भाव जब तक प्राप्त नहीं होगा तब तक भगवान की किसी भी स्वरूप का दर्शन नहीं होता है। पार्थ शब्द जो है वो अत्यंत भक्त भक्ति युक्ता जो उनकी माँ है पृथा कुंती, तत्पुत्र होने तद्वद रूप निर्मल निश्चल हृदय जो पार्थ है, और जो अत्यंत स्नेह की पराकाष्ठा जिसको कहते हैं, वो भगवान के प्रति स्नेह की पराकाष्ठा उस अर्जुन के अंदर है। इसलिए अर्जुन को भगवान ने इसे दिव्य रूप का दर्शन कराया। वह रूप कैसा है? अनेक वक्त्र नयन मनेकाद्भुत दर्शनम अनेक दिव्याभरणम दिव्यानेकोद्यतायुधम दिव्यमालाम्बरधरम दिव्यगंधानुलेपनम सर्वाश्चर्यमयम देवम अनंतम विश्वतोमुखम। अनेक वक्त्र नयन मनेकाद्भुत दर्शनम, एक मुख नहीं है, अनेक मुखम, अनेक वक्त्र नयनम। पहला प्रयोग है अनेक वक्त्र है, अनेक नयन, माने अनेक मुख है और प्रत्येक मुख में कम से कम दो दो नेत्र तो होवे करेंगे।
तो अनेक का तात्पर्य यहां पर क्या है कि असंख्य शब्द का ज्ञान होता है। जहां अनेक हम शब्द करते हैं, तात्पर्य उसकी हम संख्या की गणना नहीं कर पा रहे हैं। संख्या गणना होती तो दस कह देते, बीस कह देते, या सौ कह देते, दो सौ कह देते, अनेक शब्द का उच्चारण नहीं होता है। तो अनेक वक्त्रम, अनेक वक्त्र हैं, अनेक नयन हैं और अनेक अद्भुत दर्शनम, और सभी में वैचित्र्य है। अनेक अद्भुत दर्शन वाले, अद्भुत का तात्पर्य क्या होता है या विचित्र का तात्पर्य क्या होता है? जो सामान्य से व्यतिरिक्त स्वरूप होगा वही अद्भुत होगा। जो सामान्य से व्यतिरिक्त है, सामान्य के स्वरूप में हम उसका दर्शन नहीं कर सकते, ऐसा है वो। अनेक और भी एक अद्भुत नहीं है, अनेक अद्भुत दर्शन है, अनेक अद्भुत दर्शन वाले हैं। और कैसा है? दिव्य, अनेक दिव्याभरणम, अनेक दिव्याभरण से दिव्य, अनेक दिव्याभरण, दिव्याभरण माने अनेक सुंदर वस्त्र से, अनेक अलौकिक आभूषणों से युक्त हैं। तो अनेक दिव्याभरण का तात्पर्य क्या हुआ? दिव्य आभरण, दिव्य का मतलब क्या होता है? दिव्य का मतलब दिव्यति प्रकाशयति यत् तद्दिव्यम, जो प्रकाश युक्त हो, जिससे जिन आभरणों से, आभूषणों से प्रकाश निकल रहा है, तेजोमय है, इसलिए क्या है वो दिव्य है। और एक दो नहीं है, अनेक हैं, और ऐसे अनेक हैं जिनकी हम परिकल्पना नहीं कर सकते, जिनके सौंदर्य का, जिनके स्वरूप का, इसलिए वो दिव्य है। दिव्याभरणम, अनेक दिव्याभरणम। और दिव्यानेकोद्यतायुधम, भगवान के अनेक हाथ भी हैं। और कैसे हैं? सभी हाथों में कोई ना कोई एक आयुध है, अस्त्र शस्त्र है, और वो सब क्या है? उद्यत है। अनेक दिव्यानेक उद्यतायुधम। उद्यत आयुध का तात्पर्य होता है कि सभी वो जितने हाथ में वो अस्त्र शस्त्र हैं, वो सब इस रूप में है कि आवश्यकता पड़ने पर उन अस्त्र शस्त्रों का प्रयोग भी किया जा सके, इस रूप में। इसलिए उद्यत आयुधम शब्द का प्रयोग उन्होंने किया भगवान ने, दिव्यानेकोद्यतायुधम।
जिनसे युद्ध किया जा सकता है, जिन ऐसे शस्त्रों को हम आयुध कहते हैं। आसमंतात युध्यते यही तत् आयुधम, जिसके चारों तरफ जिनके प्रहार से शत्रु पक्ष को विदीर्ण किया जा सकता है युद्ध के माध्यम से, उनको आयुध शब्द से हम जानते हैं। तो दिव्यानेकोद्यतायुधम, ऐसे अलौकिक तेजोमय दिव्य जो भगवान के आयुध हैं, चक्र है, गदा है, धनुष है, तलवार है, इन अनेक प्रकार के आयुधों से जो है ये सुसज्जित जिनके हस्त कमल है और वो उद्यत है, अर्थात उनको उठा करके रखे हुए हैं कि उनका मान लीजिए प्रयोग ही करने की आवश्यकता हो, ऐसी स्थिति है। दिव्य माल्याम्बरधरम, और दिव्य मालाओं का उन्होंने धारण किया अपने कंठ में, और अंबर धर्म, अंबर माने अनेक दिव्य वस्त्रों को धारण किया है। दिव्य वस्त्रों के विषय में कहा जाता है कि ऐसे वस्त्र जो कभी मलिन नहीं होते हैं और कभी पुराने नहीं होते हैं, हमेशा नित नूतन रहने वाले वस्त्रों को, अंबरों को, उसको दिव्यांबर कहते हैं। तो दिव्यांबर का मतलब ही होता है जो कभी पुराना नहीं होता है, कभी जो है वो मैला नहीं होता है, उसकी स्वच्छता, पवित्रता और उसका जो नूतनता है वो सर्वदा ही बनी रहती है। ऐसे अंबर को अर्थात वस्त्र को दिव्य अंबर कहा जाता है, दिव्य वस्त्र कहा जाता है। तो इसी प्रकार माला जो कभी कुम्हलाती नहीं है, कभी उसकी सुगंधि समाप्त नहीं होती है, सर्वदा जो ताजी बनी रहती है, और उसके साथ में जो उसके पुष्प हैं वो पुष्प जो है लोक में प्राप्त नहीं होते हैं, वो अलौकिक पुष्प होते हैं और अत्यंत सुगंधित होते हैं। इसलिए दिव्य माल्याम्बर धरम और दिव्य गंधानुलेपनम, भगवान के मस्तक में उनके अंगराग जो लगा हो, उनके मस्तक में जो चंदन लगा है वो भी कैसा है? दिव्य गंधानुलेपनम, दिव्य गंध का अनुलेपन है, क्योंकि वो चंदन भी वो लौकिक गंध नहीं। लौकिक गंध होने से क्या होता है? लौकिक गंध कुछ देर कुछ देर देरी के बाद वो गंध समाप्त हो जाती है या धीमी पड़ जाती है। और ये जो अलौकिक गंध क्या है, इसमें उतनी ही नूतनता, उतनी ही पवित्रता, उतनी ही उसमें ताजापना, नवीनता उतनी बनी रहती है हमेशा। इसलिए वो दिव्य गंधानुलेपन है। और भगवान का स्वरूप क्या है? सर्वाश्चर्यमयम।
सर्वाश्चर्य का मतलब यह है कि हम उन आश्चर्यों को जान नहीं सकते कितने प्रकार के आश्चर्य उनके उस दिव्य स्वरूप में दिखाई पड़ते हैं। विशाल आकृति है, विशाल स्वरूप है, अनेक बाहु हैं, अनेक नेत्र हैं, अनेक पैर हैं, वो विशेष रूप से स्थिति है। और विश्वतो मुखम, ऐसा नहीं है कि केवल सामने मुख है, चारों तरफ मुख है उस मूर्ति के। विश्वतो मुखम, ऐसे अनंतम देवम, वो देव कैसा है? अनंत देव है। देव शब्द का यहाँ पर प्रयोग किया गया है, अनंत देव। अनंत का मतलब उसके स्वरूप का कहीं अंत नहीं दिखाई पड़ रहा है कि ये इतना ही उसका स्वरूप है, इससे अधिक उसका स्वरूप नहीं है। ऐसे विराट स्वरूप का दर्शन भगवान श्री कृष्ण ने अपने सखा अर्जुन को कराया, जिसका वर्णन यहाँ पर दिया गया है। अभी इसके और भी स्वरूप की विशेषताएं हैं जिनका विवेचन आगे होगा। तो ऐसे भगवान ने अर्जुन के ऊपर कृपा करके अपने दिव्य विराट स्वरूप का दर्शन अर्जुन को कराया।
तो पूज्य गुरु जी इस समय विराट स्वरूप का दर्शन हम लोग करा रहे हैं और हम लोग उसका लाभ ले रहे हैं और आप सभी इस ज्ञान वर्षा का लाभ लें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ईश्वर आपकी सहायता करें। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।